इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ CRED एप्लीकेशन के बारे में, CRED एप्लीकेशन क्या है और इसे किस तरह से यूज किया जाता है। दोस्तों, अगर आप credit card debit card use करते हैं और आप एक ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ज़्यादा करते हैं जहां पर आपको रिवार्ड और कैशबैक मिलता रहेगा। अगर आप यहां से अर्न करना चाहते हैं तो आप अपने दोस्तों के साथ इसे रेफ़र कर सकते हैं और रेफ़र के साथ भी आपको यहां पर अर्निंग मिलती रहेगी और रिवार्ड की तो यहां पर बरसात होती है। तो यहाँ पर आप अपना क्रेडिट कार्ड स्कोर भी चेक कर सकते हैं और अपना क्रेडिट कार्ड स्कोर है जो उसे बढ़ा भी सकते हैं। इस एप्लीकेशन की खास बात यह है कि आप यहाँ से किसी भी प्रकार का रिचार्ज, अपनी बैंक की स्टेटमेंट या फिर अपने फ़ोन पे पैसे ट्रांसफ़र करना या फिर लेना यहाँ पर आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको रिवार्ड तो मिलते ही मिलते हैं। आप यहाँ पर इंश्योरेंस, फास्टैग रिचार्ज, चालान, पॉल्यूशन चेक कर सकते हैं, जो कि बहुत आसान तरीका है। तो चलिए इस एप्लीकेशन का सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो इसको डाउनलोड करने के लिए आपको लिंक मिल जाता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो ओपन करने के बाद इस एप्लीकेशन का इंटरफेस इस तरह से देखने को मिलेगा। यहां पर आपको एक मोबाइल नंबर से इसे एप्लीकेशन को ओपन करना होता है। यहाँ से आप अपना कोई सा भी मोबाइल नंबर यूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर एक आपको ऑप्शन मिलेगा अलाउ का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इनकी परमिशन को आपको अलाउ करना होगा। ध्यान रहे कि ये एप्लीकेशन है जो आरबीआई द्वारा रजिस्टर्ड है और यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। यहाँ पर आरबीआई द्वारा ये रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, अप्रूव किया गया है। इसके बाद नीचे की ओर एप्लीकेशन में मिलेगा आपको एग्री फॉर कंटिन्यू, यानी कि आपको जो कंडीशन है वो एग्री कर ली है। इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ आपकी परमिशन देनी होती है, जैसे कि ये परमिशन मांगता है आपके फ़ोन से test permission, SMS permission, location permission और कॉन्टैक्ट परमिशन की। ये आपको अलाउ करने होंगे और आपको एग्री करना होगा। इसके बाद आपको इन पर क्लिक करके अलाउ कर देना है, जैसे कि हम इन्हें अलाउ कर रहे हैं। यहाँ पर आपके नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाता है जो कि ऑटोमेटिक फिल हो जाता है। अब यहाँ से आप इसे अपने फिंगर से अनलॉक कर सकते हैं। हमने यहाँ पर पहले से आईडी बना रखी है तो ये बहुत ही जल्दी एक्टिव हो जाता है। अब बात करेंगे इस एप्लीकेशन में आपको क्या-क्या खास देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, जब भी आप अपने किसी भी रिचार्ज करते हैं तो आपको यहाँ पर अपकमिंग बिल है जो दिखाता रहता है, जैसे कि हमारा यहाँ पर अपकमिंग बिल है जो वो ड्यू होने से पहले यहाँ पर दिखा देता है। नीचे की ओर बात करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप क्रेडिट कार्ड यहाँ पर लिंक कर सकते हैं। क्रेडिट कार्ड पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर ऐड क्रेडिट कार्ड लिंक कर सकते हैं। और ध्यान रहे कि यहाँ पर आपको एक हज़ार रुपये तक का कैशबैक भी मिल सकता है आपकी पेमेंट पर। इसके बाद आपको यहाँ पर किस प्रकार का जो ड्यू होता है वो नहीं हो पाएगा और साथ में आपको यहाँ पर कैशबैक भी मिलता रहेगा। तो चलिए बात करते हैं इसके नेक्स्ट की। तो यहाँ पर आपको बिल एंड रिचार्ज का ऑप्शन मिलेगा। तो जब भी आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप किसी भी कंपनी का रिचार्ज कर सकते हैं और हर रिचार्ज पर आपको इस तरह का जो बैलेंस है, जो यानी कि कैशबैक है, वो मिलता रहेगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं अट्ठाईस रुपये हमारा बैलेंस यहाँ पर दिखा रहा है, जो कि आपको इस तरह से मिलता रहेगा। नीचे की ओर आएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप credit card, house rent, maintenance, electricity जैसे कि education fees, mobile postpaid, insurance premium, DTH, LPG cylinder, FASTag recharge. अगर आप मोर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको और भी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, चाहे आपका मोबाइल रिचार्ज करना हो, चाहे प्रीपेड, इस तरह से आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलते हैं। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन आपको मिलेगा रिवार्ड का। आप यहाँ पर रिवार्ड पर क्लिक करेंगे तो रिवार्ड पर आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा, विन रिवार्ड्स, यानी कि आपको यहाँ पर रिवार्ड करने का ऑप्शन मिल जाता है कि आप यहाँ पर विन कर सकते हैं। ध्यान रहे कि आपका जो विन है वो यहाँ पर आपको शो होता है, जैसे कि हमारा यहाँ पर बैलेंस है, यानी कि जितने भी रिवार्ड हैं वो यहाँ पर शो होते रहते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं 1,11,000 जो रिवार्ड्स हैं हमें मिले हुए हैं और यहाँ पर अट्ठाईस रुपये कैशबैक भी हमें मिला हुआ है। अब यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर कुछ क्लेम्स दिखाई जा रही हैं, जैसे कि आईफोन जीतने का मौका। इसके बाद आप यहाँ पर क्लेम नाव पर क्लिक करेंगे तो थोड़ा वेट करना आपको, और एक ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ पर शिपिंग का। शिपिंग पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर रिवार्ड मिलते हैं। तो मैं आपको लाइव करके बता देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर आपको वाउचर मिला है। इसके बाद दोबारा शिपिंग करेंगे तो यहाँ पर आपका जो रिवार्ड हैं वो मिलते रहते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं दो सौ दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे का रिवार्ड हमें मिला है। इस तरह से यहाँ पर आपको रिवार्ड मिलते रहेंगे और जैसे ही आप इसे इस तरह से क्लिक करते रहेंगे तो यहाँ पर आपको पैसे भी मिलते रहते हैं। दोस्तों आगे मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि किस तरह से इस रिवार्ड को रिचार्ज में ऑप्शन में ले सकते हैं, जो भी आपका रिवार्ड होता है उसे किस तरह से यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपके सामने आता है दोस्तों, आप अपनी बैंक किस तरह से ऐड कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा योर मनी का, यानी कि आप यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट चॉइस कर सकते हैं, लिंक कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट है जो लिंक कर सकते हैं यहाँ पर, और अपनी जो बैंक है उन्हें भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आप सेंड मनी कर सकते हैं, सेल्फ ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बैंक ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और यहाँ पर आपकी जो बैंक हैं वो यहाँ पर दिखाई जाती हैं। अगर आपको कोई न्यू अकाउंट जोड़ना है तो ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक कर सकते हैं। ध्यान रहे इस एप्लीकेशन में आपको रेफ़र पर भी पैसे मिलते हैं। तो रेफ़र पर किस तरह से पैसे मिलेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे नीचे की ओर आएंगे तो दोस्तों यहाँ पर एक तरह का एक एरो देखने को मिलेगा। एरो पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह के कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे। नीचे की ओर आएंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा आपको एवरी पेमेंट फॉर पे बैक का। यहाँ पर आप बिल पेमेंट करके या फिर डूज को कंप्लीट करके एक लाख रुपए तक का विन कर सकते हैं, जो कि कैशबैक होता है। इसके बाद अगर आप यहाँ पर मोबाइल रिचार्ज का काम करते हैं तो आप यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये कैशबैक ले सकते हैं।
दोस्तों इस एप्लीकेशन की खास बात यह है कि अगर आप इसे किसी दोस्त के साथ रेफ़र करते हैं तो आपको यहाँ पर रेफ़र पर भी अर्निंग मिलता है। जैसे कि रेफ़र करके अर्निंग होती है रेफरल कोड से, तो यहाँ पर आप जाएंगे तो एक देख सकते हैं ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। जैसे कि यहाँ पर अगर फास्ट लेवल की बात करें तो आपको यहाँ पर अगर एक रेफ़र करते हैं तो दो सौ रुपये मिलेंगे। सेकंड लेवल है जो आपको वहाँ पर ढाई सौ रुपये मिलेंगे इस तरह से सेकंड रेफर का। इसके बाद थर्ड रेफर है जो वहाँ पर साढ़े तीन सौ, और इसी तरह से आपको फोर्थ रेफर है जो वहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये तक का रेफरल मिलता रहेगा। ध्यान रहे कि जो भी रेफरल है आपको यहाँ पर कंप्लीट कराने होंगे।
अब आपको अपना रेफर लिंक किस तरह से अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा इनवाइट
व्हाट्सएप का, तो आपको यहाँ पर इनवाइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहाँ से आप अपने व्हाट्सएप पर शेयर कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर कॉपी करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं।
अब यहाँ पर बात करते हैं कि आखिर आप इन जो कॉइन होती हैं हमारी, उन्हें किस तरह से यूज किया जाता है। दोस्तों आप यहाँ पर एक ऑप्शन देखेंगे व्यू ऑल का, तो व्यू ऑल पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप नीचे की ओर जाएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉइन का। कॉइन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही कॉइन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी जितनी भी कॉइन है वो दिखाई जाती हैं। अब इन्हें किस तरह से यूज करना है तो यूज करने का तरीका भी यहाँ पर बताया गया है कि आप ट्रैवलिंग में यूज कर सकते हैं, रिवार्ड्स में यूज कर सकते हैं, या फिर आप इनसे कोई भी सामान खरीद सकते हैं। जैसे कि आप क्रेडिट कार्ड की जो कोई बिल पे है उसमें यूज कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद आप अपनी कॉइन से यहाँ पर कुछ प्रोडक्ट भी मंगा सकते हैं। जैसे कि आप अगर ये प्रोडक्ट मंगाते हैं तो आपका यहाँ पर सौ कॉइन है जो यूज कर लिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको एक हज़ार रुपये तक का कॉइन है जो वो यानी कि एक हज़ार कॉइन है जो यूज़ कर लिए जाते हैं। इसी तरह से यहाँ पर कॉइन का तरीका बताया गया है कि आप कितने कॉइन यूज़ कर सकते हैं और किस चीज़ के लिए कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आप कोई वॉच मंगाते हैं तो आपकी दो सौ कॉइन यूज हो सकती है। तो दोस्तों आपके लिए बहुत ही अच्छा यहाँ पर मौका मिलता है। अगर यहाँ पर आप कोई ट्रिप पर जाते हैं तो आप वहाँ से बिल पे करेंगे तो आपको यहाँ पर एक हज़ार जो कॉइन होती हैं वो भी यूज कर सकते हैं। अब बात आती है कि आप यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट किस तरह से लिंक करेंगे।
तो इसके लिए आपको यहाँ पर सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर नीचे की ओर सेटिंग में जाएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा पेमेंट सेटिंग का। पेमेंट सेटिंग पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा मैनेज यूपीआई आईडी का, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट मैनेजमेंट का, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपकी पहले से ऐड अकाउंट है जो दिखाया जाता है। नीचे की ओर आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐड बैंक अकाउंट का। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर आपको जो भी बैंक है, जैसे कि एसबीआई है तो एसबीआई लिंक करने के लिए एसबीआई पर क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पर बहुत सारी बैंक मिल जाती हैं। आप यहाँ पर चाहे तो सर्च कर सकते हैं, चाहे कोई सी भी बैंक है आपकी वो यहाँ पर इस तरह से दिखाई देती है। ध्यान रहे कि जो भी आपके अकाउंट नंबर से बनी होती है बैंक, मोबाइल नंबर से लिंक होती है, वही आप यहाँ पर लिंक कर सकते हैं। जब आप अपना अपना अकाउंट यहाँ पर बना लेते हैं तो इसके बाद आपको यहाँ पर पेमेंट किस तरह से ट्रांसफ़र करनी है वो तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर नीचे की ओर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्कैन एंड पे का, यानी कि आप किसी को भी स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं या आप पे अकाउंट कर सकते हैं पे कॉन्टैक्ट पर, जैसे कि आप मोबाइल नंबर लगा के किसी के पास पेमेंट सेंड करते हैं। इसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा इस तरह का देखने को, आपको स्किप करना है। अब यहाँ पर आपको पहले से ही कुछ नंबर दिखाए जाते हैं या फिर आप यहाँ पर और भी नंबर ऐड कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे और जो भी आप नंबर पर पेमेंट सेंड करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर टाइप करना है। जिस तरह से आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर टाइप करना है। इसके बाद आप यहाँ से पैसे भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इससे आप कैशबैक, रिवार्ड्स और मनी ट्रांसफ़र का काम भी कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for watching this video.